तो गाइज स्वागत है आपका हमारा प्लेटफॉर्म पर। तो आज का जो हमारा टॉपिक है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आज के इस टॉपिक में हम आपको शेयर क्या करने वाले हैं। यह जो है आपको यहाँ पर देख सकते हैं separation. What is separation, आखिर यह होता क्या है। तो मैं आपको इस video में फुल definition या फुल जानकारियाँ, फुल नॉलेज आपको दूंगा और आप देखने का प्रयास कीजिएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको यह क्लियर करूंगा इस video से, अगर आपको थोड़ा सा भी अगर इजीली समझ नहीं आएगी तो आप video के नीचे ना यार कुछ भी लिखकर चले जाना, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान देना कि आज मैं समझाने क्या वाला हूँ separation, यानी separation अगर इसका अगर हिंदी देखा जाए तो क्या होता है, पृथकरण। तो यहाँ मैं, मैं इंग्लिश में भी बताऊंगा और कह सकते हैं हिंदी में भी बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही बारीकी से मैंने इंग्लिश में definition लिख दिया है और आप देखने का प्रयास कीजिएगा। तो ध्यान देने वाली बात तो ये है गाइज कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, ध्यान देना यानी पे अटेंशन। तो पे अटेंशन यहाँ पर लिखा हुआ है। तो देखिए आप यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, पैडी। तो पैडी का मतलब क्या होता है, धान। और गाइस धान है तो क्या धान जब होती है तो धान में यार कुछ न कुछ उसके जो कोभर में जो होते हैं वे भूसा होते हैं। तो धान में से भूसा होता है और गेहूं में भी क्या होता है, भूसा होता है। और इसके बाद ग्राम यानी चना, चना में भी क्या होता है, भूसा होता है यानी। और पीज यानी कह सकते हैं मटर में भी और सरसों में भी उसके डंडियाँ होती हैं। और इसके बाद मसूर में भी होता है। और इसके बाद taking out the bran from the flour यानी आटा में भी क्या होता है, चोकर होता है। और taking out the tea leaves from the tea यानी चाय पत्ती, जो चाय होता है उसमें भी क्या होता है, चाय पत्ती होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिबल्स फ्रॉम द सांट, यानी कहने का मतलब है गाइज कि हमारा जो धान होता है, गेहूं होता है, चना होता है, मटर होता है, सरसों होता है और मसूर होता है, और आटा में से गाइज हमारा चोकर को बाहर निकालना, समझे। यानी हमारा जो धान है, धान में से यार चोकर को, धान में से यार जो भूसा होते हैं उसको हटाना यार कहलाता है आपको पृथकरण, यानी कह सकते हैं separation. Separation आपको समझ आई कि नहीं आई, कह सकते हैं हमारा जो पैडी होता है, वीट होता है और ग्राम, पीज, मस्टर्ड, लेंटाइल्स और taking out the bran from flour यानी आटा में से चोकर निकालना, यह क्या है आपको पृथकरण कहलाएगा। और इसके बाद है taking out the tea leaves from the tea यानी चाय में से चाय पत्ती को आउट करना गाइस कहलाएगा क्या आपको separation कहलाएगा। और यहाँ पर यह भी आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, pebbles from, pebbles from the sand. तो यहाँ पर जो हमारा जो बालू होती है, बालू में भी, बालू में से भी बड़े-बड़े जो कंकड़ होते हैं, पिबल्स जो होते हैं, उनको आउट करना, बाहर फेंकना, हटाना, उससे अलग करना यानी जुदा कर देना गाइस क्या कहलाएगा आपको पृथकरण यानी कह सकते हैं separation.
तो मैं यहाँ पर हिंदी में भी नीचे बतलाऊंगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और आसानी से समझे तो पीबल्स फ्रॉम राइस, हमारा जो चावल होता है गांव देहात में की जो चावलें होती है बहुत उसमें पीबल्स होती है, कंकड़े होती है, तो उनको भी निकालना क्या कहलाएगा, पीबल्स कहलाएगा। ओके, क्या मेरी आवाज़ समझ आ रही है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या है, वेस्ट फ्रॉम द हाउस. अगर सिंपल सा समझा जाए तो हमारा जो घर का जो कचरा होता है, घर से जुदा कर देना, घर से निकाल देना, घर से अलग कर देना, यार कहलाता है आपको पृथक्करण यानी separation. ओके, तो separation का आपको definition पता हुआ या नहीं हुआ? तो यहाँ पर अगर आप हिंदी में, अगर यहाँ पर इंग्लिश में अगर परिभाषा देखें तो कुछ इस प्रकार की है। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, the process of, the process of selecting यानी चुनना, फिल्टरिंग और कह सकते हैं सॉर्टिंग और कह सकते हैं सेपरेटिंग इज कॉल्ड separation. यानी अगर इसका जो परिभाषा है बहुत ही सिंपल है कि separation वह प्रक्रिया है जिसमें चुनना, छानना, छांटना अथवा अलग करना, सेपरेटिंग यानी अलग करना, गाइस कहलाता है आपको separation यानी पृथक्करण। तो चलिए अब हम देख लेते हैं हिंदी में इसका परिभाषा और कुछ जानकारियां हिंदी में भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, what is separation यानी पृथक्करण। पृथक्करण आखिर होता क्या है, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, वही लिखा हूँ जो कि आप इंग्लिश में देखे थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, धान, गेहूँ, चना, मटर, सरसों, मसूर, आटा में से चोकर बाहर निकालना, चाय में से चाय पत्ती और बालू से कंकड़ निकालना और चावल से कंकड़ निकालना और घर से कचरा बिगना। गाइस यही तो है आपका पृथक्करण। अगर आसानी से देखा जाए तो यहाँ पर आपके सामने मैंने लिख दिया है परिभाषा, आप लिख लीजिएगा। तो लिखा क्या हुआ है, चुनने, छानने और छांटने अथवा अलग करने की क्रिया को हम क्या कहते हैं, पृथक्करण कहते हैं। गाइस यह समझ आई कि नहीं आई? पृथक्करण हम किसको कहते हैं? यार हमारा जो धान होता है, धान, गेहूं, चना, मटर, सरसों, मसूर इत्यादि, ये सब में तो यार चोकर होते ही होते हैं। अगर आप शहरों में हैं तो उतना जानते नहीं होंगे, बट अगर आपके माता या दादा दादी अगर।